Student, we are going to solve exercise 5D. Convert the following fraction into decimal. तो हमें क्वेश्चन नंबर फर्स्ट ए में देखना है कि हमें जो गिवन फ्रैक्शंस दिए हुए हैं इनको डेसिमल में कन्वर्ट करना है, ठीक है। तो फर्स्ट क्वेश्चन है टू बाई टेन, ओके। तो आइए इसको सॉल्व करते हैं। तो we can write two by ten in decimal as two by ten equal to zero point two. तो देखिए इसमें क्या होता है, जब हम आ, किसी फ्रैक्शन को जिसका डिनोमिनेटर टेन हो डेसिमल में कन्वर्ट करते हैं तो हम ज़ीरो को रिमूव करते हैं, ठीक। और ज़ीरो को रिमूव करने के बाद हम न्यूमरेटर में नंबर ऑफ़ डिजिट्स को काउंट कर लेते हैं। तो यहाँ पे वन ज़ीरो है तो हमें वन डिजिट ही काउंट करनी है, तो हम राइट हैंड साइड से, ठीक है, लेफ्ट हैंड साइड की ओर वो एक डेसिमल पुट कर देते हैं, ठीक है। एंड ये वन डेसिमल प्लेस क्रिएट हो जाता है। Then हमारा जो फ्रैक्शन बन, जो डेसिमल बनता है, ठीक, वो होगा ज़ीरो पॉइंट टू, ठीक है। इस तरह से हम नेक्स्ट क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। ये नेक्स्ट क्वेश्चन है एट्टी थ्री बाई हंड्रेड, ठीक है। देखिए यहाँ पे डिनोमीटर हंड्रेड है तो यहाँ पे जो है टू डेसिमल प्लेसेस बनेंगे, ठीक है। तो इसको सॉल्व करते हैं। देखिए एट्टी थ्री बाई हंड्रेड में आपको देखिए डिनोमीटर में टू ज़ीरोज़ हैं तो आपको टू जीरोज़ को रिमूव करना होगा, ठीक है। एंड न्यूमरेटर के साइड में आप जब देखोगे तो वहाँ पे राइट हैंड साइड से लेफ़्ट हैंड साइड की ओर जाने पर आपको जब टू जीरोज़ रिमूव करोगे तो टू डिजिट के बाद डेसिमल पुट करना होगा, ठीक है। तो हमने इसको डेसिमल में कन्वर्ट कर दिया है। तो देखिए हमारा जो वैल्यू आएगा वो आएगा ज़ीरो पॉइंट एट थ्री, ठीक है। इसी तरह हम क्वेश्चन नंबर सी को भी देखते हैं। तो आप देखोगे क्वेश्चन नंबर सी में नाइनटीन बाई थाउजेंड, तो देखिए यहाँ पे डिनोमिनेटर में थ्री जीरोज़ हैं, ठीक है। तो आपको जो है न्यूमरेटर में थ्री डेसिमल प्लेस बनाने के लिए थ्री डिजिट की ज़रूरत होगी, ठीक है। तो आपको नाइनटीन में जो है ज़ीरो को प्लेस करना होगा, ठीक है। Then आप क्या करोगे, जब थ्री जीरोस को रिमूव करोगे तो न्यूमरेटर वाली साइड में आप क्या करोगे कि राइट हैंड साइड से लेफ़्ट हैंड साइड की ओर जाकर थ्री डिजिट को काउंट करोगे। तो आप देखो one two and three digits हो गई। इसके बाद आप जो है डेसिमल को प्लेस कर दोगे, ठीक है। Then आपका आंसर हो जाएगा पॉइंट ज़ीरो वन नाइन। आप डेसिमल के पहले ज़ीरो पुट कर सकते हो तो आपका आंसर हो जाता है zero point zero one nine. Okay, next आपका क्वेश्चन है D three hundred five by one thousand. ठीक है, तो आप क्या करोगे इसमें, आप क्या करोगे कि थ्री हंड्रेड फाइव राइट करोगे, देन वन थाउजेंड के जो ज़ीरोज़ हैं उनको रिमूव कर दोगे। ठीक है, एंड राइट से लेफ़्ट की ओर आओगे एंड थ्री डिजिट्स को काउंट करोगे। तो आप ये राइट साइड है तो राइट से आप लेफ़्ट साइड की ओर आ रहे हो, देन आप क्या करोगे, थ्री डिजिट्स को काउंट करोगे एंड देन डेसिमल को प्लेस कर दोगे, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, ज़ीरो पॉइंट थ्री ज़ीरो फाइव। ठीक है, क्वेश्चन नंबर ई देखते हैं। देखिए ई में क्या है, eight whole five by hundred, तो ये मिक्स फ्रैक्शन है। ठीक, तो इसमें एक होल पार्ट है एंड एक फ्रैक्शनल पार्ट है। ठीक है, तो हम होल पार्ट को एज इट इज़ रहने देते हैं एंड फ्रैक्शनल पार्ट को हम डेसिमल में कन्वर्ट करते हैं। ठीक है, तो देखिए डिनोमिनेटर में हमारा हंड्रेड है, तो जब हम इसको डेसिमल में कन्वर्ट करेंगे तो टू डेसिमल प्लेसेस बनेंगी। तो देख रहे हैं हमारे न्यूमरेटर में केवल वन डिजिट है, तो हमें इसको टू डिजिट में कन्वर्ट करना होगा। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, फाइव के पहले ज़ीरो को पुट करेंगे, तो ज़ीरो फाइव बाई ये हंड्रेड हो जाएगा। तो आप ज़ीरो को रिमूव कर दो and right to left two digit के बाद, यानी राइट से लेफ़्ट की ओर टू डिजिट के बाद आप पॉइंट को प्लेस कर दो, तो आपका आंसर हो जाएगा ज़ीरो, आपका आंसर हो जाएगा ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फाइव। Then उसमें एट को ऐड कर दो तो आपका आंसर हो जाएगा एट पॉइंट ज़ीरो फाइव। ठीक है, ये आपका क्वेश्चन हो गया। ठीक, एफ में भी आप देखो यहाँ पे जो फ्रैक्शन है, मिक्स फ्रैक्शन है, इसमें भी जो डिनोमिनेटर है वो वन थाउजेंड है। ठीक है, तो आप होल पार्ट को एज इट इज़ रहने दो एंड जो फ्रैक्शनल पार्ट है उसको कन्वर्ट कर दो डेसिमल में, देन आपका आंसर आएगा। देखिए यहाँ पे थ्री ज़ीरोज़ हैं, ठीक है, और ऊपर ओनली वन डिजिट है, तो हमें यहाँ पे थ्री डेसिमल प्लेसेस बनाने के लिए इस ऊपर न्यूमरेटर में थ्री प्लेसेस की ज़रूरत होगी। तो आप क्या करोगे, नाइन के पहले टू ज़ीरोज़ को पुट कर दो, ठीक, देन आप जो है इन थाउजेंड के ज़ीरोज़ को रिमूव कर दो, ठीक, and right to left means right से लेफ़्ट की ओर थ्री डिजिट को काउंट करो एंड देन वहाँ पे डेसिमल को प्लेस कर दो, ठीक है, एंड डेसिमल के पहले एक और ज़ीरो लगा सकते हो एंड आपका आंसर हो जाएगा ज़ीरो point zero zero nine. तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, जब आप इसको सेवनटीन में जोड़ दोगे तो आंसर हो जाएगा सेवनटीन पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो नाइन। ठीक है, ये आपका आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जी में भी आप देखोगे, आप मिक्स फ्रैक्शन में जो आपका डिनोमिनेटर है वो हंड्रेड है। ठीक है, तो आप इसको मिक्स फ्रैक्शन वाले रूल के थ्रू सॉल्व कर सकते हो। ठीक है, एंड एच में भी देखिए सेम क्वेश्चन है, जिसमें डिनोमिनेटर जो है थाउजेंड है, तो आप फ्रैक्शनल पार्ट को सॉल्व कर लो तो आपका आंसर आएगा two point zero five two. Okay, इस तरह से आप सारे क्वेश्चन सॉल्व। क्वेश्चन टू देखिए, convert the following decimals into fraction. तो हम गिवन डेसिमल्स को फ्रैक्शन में कन्वर्ट करना है, तो आइए इसको कन्वर्ट करते हैं। देखिए इसमें आपको क्या करना है कि जो डेसिमल्स हैं तो उसमें जो आप फ्रैक्शन बनाओगे तो न्यूमरेटर में आप क्या करोगे, न्यूमरेटर में आप डेसिमल को एज it is right कर दोगे, बट आप इसमें डेसिमल पॉइंट नहीं लगाओगे। ठीक है, न्यूमरेटर पर आप डेसिमल को राइट करोगे बट डेसिमल पॉइंट नहीं लगाना है। ठीक है, एंड न्यूमरेटर में आप क्या करोगे, वन राइट करोगे। ठीक है, एंड then decimal part में आप डेसिमल प्लेसेस को काउंट कर लो, जो उसमें जितनी डिजिट्स हैं उनको काउंट कर लो। तो आप देखोगे यहाँ पे टू डिजिट्स हैं डेसिमल पार्ट में, तो आप क्या करो कि डिनोमिनेटर में टू ज़ीरोस को पुट कर दो या प्लेस कर दो। ठीक है, तो आपका जो फ्रैक्शन बनेगा वो एट्टी नाइन बाई हंड्रेड हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है बी। बी में आप क्या करोगे, देखिए बी है थ्री पॉइंट टू फाइव, तो आप क्या करोगे, जब आप फ्रैक्शन में राइट करते हो तो न्यूमरेटर में आप राइट करोगे थ्री टू फाइव। ठीक, इसमें आप डेसिमल पॉइंट को नहीं पुट करोगे। ठीक है, इसको आप लिखोगे थ्री हंड्रेड ट्वेंटी फाइव, then आप न्यूमरेटर में लिखोगे वन। ठीक, एंड इसके बाद आप क्या करोगे, नंबर ऑफ डेसिमल पार्ट, ठीक है, डेसिमल पार्ट में डेसिमल प्लेसेस के डिजिट्स को काउंट कर लो। देखिए ये डेसिमल पार्ट है आपका, डेसिमल के बाद, ठीक है, डेसिमल के बाद जो है आपका जो है डेसिमल पार्ट है और उसमें नंबर ऑफ जितने डिजिट्स हैं वो डेसिमल प्लेसेस हैं। तो आप क्या करो कि न्यूमरेटर में विदाउट डेसिमल पॉइंट लगाए उसको राइट करो, देन डिनोमिनेटर में वन राइट करो and number of digits decimal part की काउंट कर लो और उतने ही ज़ीरोज़ यहाँ पे डिनोमिनेटर में लगा दो। तो यहाँ पे टू है तो यहाँ पे टू जीरोज़ लगेगा, तो आपका जो फ्रैक्शन बनेगा three hundred twenty five by hundred हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट देखेंगे आप, डी देखिए सेवन पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो टू, ठीक है। तो इसमें देखिए डेसिमल पार्ट में नंबर ऑफ डिजिट्स कितनी है या डेसिमल प्लेसेस कितने हैं, थ्री हैं। तो अब आप क्या करोगे, न्यूमरेटर में आप जो है डेसिमल पॉइंट को नहीं राइट करेंगे और सारे डिजिट को राइट करेंगे, तो आपका हो जाएगा seven thousand two by one कर देंगे and number of decimal places में को काउंट कर लोगे तो कितने हैं, थ्री हैं डेसिमल प्लेसेस, तो आप थ्री जीरोज़ यहाँ पे पुट कर दोगे डिनोमिनेटर में, तो आपका जो फ्रैक्शन बनेगा वो हो जाएगा seven hundred seven thousand two by one thousand, ठीक। तो ये आपका डेसिमल्स का कन्वर्जन फ्रैक्शन में हो गया, ओके। अब देखिए क्वेश्चन नंबर ई, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ई भी देखिए क्वेश्चन नंबर जो है डी की तरह है, ठीक, one thirty two point eight eight two, ठीक है। तो आप जो है इसको न्यूमरेटर में as it is without decimal point के राइट करो, ठीक है, हमें डेसिमल पॉइंट नहीं लगाना है इसमें। एंड देन आप क्या करो कि number of decimal places count कर लो, तो डेसिमल प्लेसेस कितने हैं, वन टू थ्री, थ्री हैं, तो आप जो है न्यूमरेटर में राइट कर चुके हो, आप डिनोमिनेटर में वन राइट करो, देन इसमें number of decimal places count करके उतने ही ज़ीरोज इसमें राइट कर दो। तो यहाँ पे थ्री हैं तो हम थ्री ज़ीरोज़ को पुट कर देंगे, ठीक। तो आपका ये फ्रैक्शन बन गया, ठीक। इस तरह से आप क्वेश्चन नंबर जी एच जो है सॉल्व कर पाओगे, ठीक है। तो इस तरह से आपके सारे क्वेश्चन सॉल्व हो जाएंगे। तो आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देख, ये क्वेश्चन थर्ड दिया हुआ है, expand the following numbers in all the three ways. हमें जो है इसको एक्सपेंड फॉर्म में राइट करना है and place value, decimal form and fractional form में इसको राइट करना है, ठीक है। तो आइए इसको करते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री ए में thirteen point eight, thirteen point eight में हम इसको पहले प्लेस वैल्यू फॉर्म में राइट करते हैं। तो फर्स्ट प्लेस पे देखिए क्या है, वन जो है टेंस प्लेस पे है तो वन टेन हो जाएगा, देन थ्री जो है वंस प्लेस पे तो थ्री वंस हो जाएगा, एंड डेसिमल के बाद में जो है एट है, यानी वो भी फर्स्ट प्लेस पे है डेसिमल के बाद, तो उसको लिखेंगे एट टेंथ्स, ठीक है। सेकंड आप इसको डेसिमल फॉर्म में कन्वर्ट करो थर्टीन पॉइंट एट को, तो आपका जो आंसर होगा दैट इज़, देखिए वन कहाँ पे है, टेन पे है, तो आप इसको टेन राइट करोगे। देन थ्री क्या है, वंस पे है, तो इसको थ्री, एंड एट को आप क्या राइट करोगे, ज़ीरो पॉइंट एट, ठीक। अब फ्रैक्शनल फॉर्म में आप इसको राइट करोगे तो ten plus three plus eight by ten, इस तरह से आप राइट कर सकते हो, ठीक है। देखिए बी में आप कैसे राइट करोगे तो नाइन पॉइंट थ्री फोर है, तो प्लेस, प्लेस वैल्यू फॉर्म में तो नाइन जो है वंस प्लेस पे है तो आप इसको नाइन वंस राइट करोगे, देन प्लस का साइन लगाओगे एंड पॉइंट के बाद फर्स्ट प्लेस पे है थ्री तो इसको लिखोगे थ्री टेंथ्स एंड फोर जो है हंड्रेड्स प्लेस पे है तो आप इसको लिखोगे फोर हंड्रेड्स, ठीक। इसी तरह डेसिमल फॉर्म में आप राइट करोगे तो नाइन पॉइंट थ्री फोर को आप डेसिमल फॉर्म में राइट करोगे nine plus zero point three four, ठीक। और फ्रैक्शनल फॉर्म में इसको जब राइट करना हो तो nine plus three by ten plus eight by hundred, ठीक। इस तरह से आप सारे क्वेश्चन को सॉल्व कर लेंगे। क्वेश्चन फोर देखिए, write the standard form of each of the following, ठीक है। तो ये जो हमें नंबर्स दिए हुए हैं तो इनको हमें जो है स्टैंडर्ड फॉर्म में राइट करना है। तो देखिए फर्स्ट ऑफ ऑल हम जो है four plus nine one nine by ten, ठीक है, four plus nine by ten को स्टैंडर्ड फॉर्म में राइट करेंगे तो फर्स्ट ऑफ ऑल हमें नाइन बाई टेन को कन्वर्ट करना होगा डेसिमल फॉर्म में, तो it will be zero point nine. अब इन दोनों को ऐड कर देंगे तो इसका स्टैंडर्ड फॉर्म जो हो जाएगा फोर पॉइंट नाइन हो जाएगा, ठीक। एंड देन बी देखिए six plus three by ten plus eight by hundred, तो हम इनको स्टैंडर्ड फॉर्म में फर्स्ट ऑफ ऑल कन्वर्ट करते हैं। तो देखिए थ्री बाई टेन को कन्वर्ट करेंगे तो जीरो पॉइंट थ्री हो जाएगा एंड एट बाई हंड्रेड को कन्वर्ट करेंगे तो ये हो जाएगा ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो एट, ठीक। देन आप इसको ऐड कर दो तो सिक्स, ठीक है, six plus zero point three and zero point zero eight, इन दोनों को ऐड कर दोगे आप तो हो जाएगा zero point three and zero point zero eight हो जाएगा ज़ीरो पॉइंट थ्री एट, और इसको सिक्स में ऐड कर दोगे तो आंसर आ जाएगा six point three eight. Okay, next C देखिए, सी में आपको क्या दिया हुआ है, three point zero seven plus zero point zero four, तो आप इसको क्या करोगे, ऐड करोगे तो ये हो जाएगा three plus zero point seven plus zero point zero four equal to three point seven four के इक्वल हो जाएगा, ठीक है। डी में देखो आप डी का है three hundred plus six plus five by hundred plus eight by thousand, ठीक है। तो इसको आप स्टैंडर्ड फॉर्म में कन्वर्ट करोगे तो फर्स्ट ऑफ ऑल हमें five by hundred and eight by thousand को डेसिमल फॉर्म में कन्वर्ट करना होगा। तो five by hundred equal to होगा ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फाइव के एंड एट बाई थाउजेंड होगा ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो एट के, ठीक है। अब इन सबको ऐड करते हैं तो three hundred plus six plus zero point zero five plus zero point zero zero eight equal to हो जाएगा three hundred six point zero five eight के, ठीक है। तो इस तरह से आप जो है सारे क्वेश्चंस को सॉल्व कर पाओगे, ठीक।